वेल, इस मॉड्यूल में हम Dyspepsia या Indigestion का जिक्र कर रहे हैं, जो कि ये भी न्यूट्रिशन के साथ रिलेटेड है। तो Dyspepsia जो है, this is characterized by incomplete और इम्परफेक्ट डाइजेशन, और it is not a disease in fact, but sometimes symptoms of other disorders और डिजीजेस। क्योंकि अगर कोई सिम्प ये लेकिन ये जो Dyspepsia है या Indigestion का प्रोसेस है, ये आ, इस पर हमारा भी कुछ दखल है, अपनी मर्ज़ी पर भी दखल है। वो ये है कि अगर हम प्रॉपरली फूड को मैस्टिकेट करके उसको एनगल्फ नहीं करेंगे तो Indigestion के चांसेस बढ़ जाते हैं, या हम बहुत चीज़ को बहुत फूड को बहुत तेज़ी से खाना शुरू कर देते हैं और उसको चंद बाइट्स ली और एनगल्फ कर लिया, तो फिर भी ये Indigestion का Indigestion के ख़तरात बढ़ जाते हैं। तो इसके सिम्टम्स क्या हैं? सिम्टम्स ये हैं कि this is abdominal discomfort, हम महसूस करते हैं जैसे पेट के अंदर हम कंफर्ट महसूस नहीं करते, वो फूला फूला सा महसूस होता है, फ्लैटुलेंस है इसके अंदर। फिर नोजिया है, वॉमिटिंग का एहसास हो रहा है। तो ये Indigestion के सिम्टम्स हैं। इसके अलावा और इसकी कॉजेज़ क्या हैं? ये excessive acidity, excessive acidity in stomach, यानी हमारी फूड ऐसी है जिसके अंदर कोई कंटामिनेटेड फूड है ऑलरेडी, तो हमने इस्तेमाल कर लिया, तो इस तरह की भी, ये भी क्योंकि हम तो जानते हैं, हम तो पता है कि ये प्रॉपरली प्रॉपरली फ्रेश फूड नहीं है, लेकिन फिर भी हम खा गए, तो जिसकी वजह से जिसकी वजह से Indigestion के चांसेस बढ़ जाते हैं। या फिर यह है कि faulty function of stomach intestine, या फिर स्टमक की प्रॉब्लम है, स्टमक की कुछ ऑलरेडी इसके अंदर कुछ एसिड्स की प्रोडक्शन ज़्यादा हो रही है, या कुछ प्रीवियस फूड जो हम खाया था उसके अंदर Indigestion थोड़ी बहुत है, हम फिर और खा गए, तो ये चीज़ें जो है that adds to, this is in fact one of the causes of Indigestion. फिर insufficient quantity of bile secretion, ये भी चीज़ होती है, यानी कि क्लिनिकली कि ये हमारे जो बाइल है वो प्रॉपर तौर पे सिक्रीट नहीं हो रही थी और ये लिवर के अंदर कुछ थोड़ी बहुत डिसऑर्डर था, तो जिसकी वजह से Indigestion का प्रोसेस हो जाता है। Now eating too much food and too rapidly, ये तो बहुत ही गलत है, क्योंकि ये तो हमारे ज़िम्मे है, ये तो हम इसको ठीक कर सकते हैं। तो बेहतर यही होता है कि अगर हम फूड जो भी नवाला खाएं उसको सही तौर पे वक्त लगा के कम अज़ कम पंद्रह से बीस बाइट्स लें और फिर उसको हम इंजेस्ट करें, ताकि उसके साथ ये जो सलाइवा है और इसके अंदर जो एंजाइम्स हैं वो प्रॉपरली मिक्स हो जाएं और ये फिर अगला जो स्टमक है, फिर इंटेस्टाइन है, उस पर बार कम पड़े।
तो ये जिससे हम अपनी डाइजेशन को ठीक कर सकते हैं। Now then eating fatty, then greasy और स्पाइसी फूड्स, ये भी बहुत सारे लोग होते हैं कि जो कि बहुत ही फैटी चीज़ें पसंद करते हैं या ग्रीसी चीज़ें पसंद, तली हुई चीज़ें, फ्राई की हुई चीज़ें बहुत पसंद करते हैं या फिर स्पाइसी फूड इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे लोगों को ये इंडाइजेशन का जो इंडाइजेशन की जो चांसेस हैं उनके बढ़ जाते हैं। Now drinking too much caffeine, यानी कॉफ़ी बहुत ज़्यादा, बहुत बाज़ लोग होते हैं दिन में दो तीन दफ़ा कॉफ़ी पीते हैं और इससे भी जो डाइजेशन की जो एंजाइम्स हैं वो प्रॉपरली एक्सक्रीट नहीं होते। और फिर इसी तरह अल्कोहल, वो जो लोग जो अल्कोहल इस्तेमाल करते हैं उनमें भी इंडाइजेशन का इंडाइजेशन का जो एक एहतमाल रहता है। Now consuming too much chocolate और soda, then emotional trauma. Emotional trauma से मुराद ये है कि बसा औक़ात अगर इंसान बहुत टेंशन में है, लेट्स से स्टूडेंट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो उनका इम्तहान के दौरान, एग्ज़ामिनेशन के दौरान उनका स्टमक ये गड़बड़ हो जाता है, इसके अंदर इंडाइजेशन का प्रोसेस हो जाता है। तो ये this is something which is a emotional trauma. और बाज़ लोग जो हैं वो बहुत ही ऐसी सिचुएशन में अक्सर आपने सुना होगा कि ये इंडाइजेशन का मसला हो जाता है कि इस इस ट्रॉमा के अंदर। देन गाल स्टोन्स भी, that is also one of the causes कि गाल स्टोन बना हुआ है, गाल ब्लैडर के अंदर स्टोन्स है और इसकी वजह से भी इंडाइजेशन का प्रोसेस चांसेस हो जाते हैं। नाउ गैस्ट्राइटिस और इन्फ्लेमेशन ऑफ द स्टमक, और uh, ये क्योंकि स्टमक में भी इंडाइजेशन या इन्फ्लेमेशन तभी होती है अगर हमारे फूड सही तौर पे यानी इतदाल के साथ ना खाएं, कभी बहुत ज़्यादा खा लें और जिसकी वजह से स्टमक में प्रॉपर डाइजेशन नहीं होती और ये फिर इंडाइजेशन की इंडाइजेशन हो जाती है और डिस जिसे Dyspepsia का जिक्र भी करते हैं। फिर उसके बाद हायाटस हर्निया। ये हायाटस हर्निया क्या है, ये आप इस डायग्राम में देखें। This is the stomach, this stomach और ये there is the diaphragm. और uh, अगर ये स्टमक का थोड़ा सा हिस्सा इसमें से यूँ समझें कि जैसे कमज़ोर होके ये ऊपर बल्जिंग सी आ गई और ये बल्जिंग ऊपर तक चली गई, जिसे हम फिर हायाटस हर्निया कहते हैं। दिस इज़ नॉर्मल केस कि दिस इज़ द स्टमक और ये नॉर्मल है, और जबकि ये हायाटस हर्निया है, ये देखें ये।
एक स्टमक का थोड़ा हिस्सा जो है that has migrated upward, bulge बन के उस डायफ्राम में से पास होके ऊपर आ गया। तो ये भी एक हर्निया है, इसे हम हर्निया कहते हैं। और वैसे हर्निया और भी किस्मों का होता है, लेकिन ये this is hiatus hernia. और ये भी इसी ओवर फीडिंग से या स्टमक बहुत भर गया है, बहुत ओवर फीडिंग करने से, एक्सेसिव, ये नहीं है कि एक दफ़ा से, ये एक्सेसिवली और लोग जो हैं वो ओवर ईटिंग कर लेते हैं। तो इसलिए बेहतर यही होता है कि हमेशा जैसे कहते हैं भूख रख के खाया जाए, स्टमक को कभी भी पूरी तरह फिल अप ना किया जाए, ये कोई ना कोई स्पेस रहे ताकि ये हाइटस हर्निया ना होने पाए। This is all about the dyspepsia or indigestion. So this is all about.